नमस्कार दोस्तों मैं हूँ गोगी और आज Motorola ने Moto C Plus को इंडिया में लॉंच कर दिया है Moto C Plus, Moto C का एक बहतर वेरियंट है और इस हंसेट की जो कीमत है इंडिया में वो है 6999 रुपे तो अगर आप डिजाइन को देखेंगे तो उसके हिसाब से जो प्राइजिंग है वो काफी अच्छा है लेकिन अगर आप स्पेसिफिकेशन की तरफ ध्यान देंगे तो ये MediaTek का Quad को Powered है जो की इतना बुरा नहीं है लेकिन आपको जानकारी होनी चाहिए कि ये MediaTek का Quad को Powered Hensit है लेकिन इस पर जो Android Operating System इस्तमाल हो रहा है वो है latest Android 7.0 और ये आता है 2GB RAM के साथ में 16GB internal storage space के साथ में इसका जो weight है 162 grams है स्क्रीन की अगर बात करें तो 5 इंच का स्क्रीन है 720p resolution के साथ में आता है बैटरी इसकी बहुत ही अच्छी है 4000 mAh की बैटरी है जो कि आपको बहुत ही अच्छा बैटरी बैकप देगा और ये Fast Charger के साथ में आता है 10W का Fast Charger box pack में included है ये handset 4G with voice over LTE support करता है मतलब कि आप Reliance Jio Sim इसके साथ में इस्तमाल कर सकते हैं एक और खास बात इस Moto C Plus की ये है कि इसमें आता है dual SIM slot मतलब दो nano SIM slot और एक separate microSD card slot मतलब कि आप दो nano SIM का इस्तमाल कर सकते हैं और साथ में एक microSD card का भी इस्तमाल कर सकते हैं camera की अगर बात करें तो इसमें 8 megapixel का autofocus camera है rear camera और जो front camera है वो 2 megapixel का है दोनों ही front और rear cameras जो है वो आते हैं flash के साथ में मतलब कि front camera पर भी flash है और जो rear camera है उसमें भी आपको flash मिलता है एक और खास चीज नोट करने वाली moto C plus पर ये है कि इसका जो sensor है ये सिर्फ एक ही sensor के साथ में आता है accelerometer मतलब कि proximity और light sensor इस पर missing है ये तीनों sensor बहुत ही common होते हैं आपको ज़्यादा कर के smart phones पर मिल जाते हैं लेकिन इस handset पर सिर्फ एक ही sensor है light sensor अगर नहीं भी होगा तो भी कोई problem नहीं है आप जो brightness है screen का उसे manually control कर सकते हैं लेकिन जो proximity sensor है वो बहुत ही important होता है especially जब आपको call आता है और आप phone को अपने कानू के साथ में लगाते हैं तो जो screen है automatically switch off हो जाता है तो इसमें ऐसा होगा नहीं क्योंकि इसमें जो सिर्फ एकी sensor है और proximity sensor missing है मतलब कि chances जादा है कि अगर आपको call आता है और आप उसे आपके कानो के साथ में लगाते हैं तो हो सकता है कि जो screen है वो आपके skin के साथ में touch हो जाए और हो सकता है कि call cancel हो जाए या कोई अलगी button दब जाए तो ऐसे problems होने के chances जादा है इस Moto C plus handset पर तो overall अगर देखा जाए तो handset का जो specifications है वो काफी अच्छा है pricing भी काफी अच्छा है जो sensor part है उसने काफी disappoint कर दिया है और बाकी सब areas में काफी अच्छा है तो ये handset जल्द ही flip card पर आपको मिल जाएगा 28th June से available होगा और इसकी कीमत है 6,999 रुपे आपको ये वीडियो कैसे लगा इसके बार में हम जुरूर बताईए इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद